नमस्कार मैं हूँ डॉली आज पी एसस में उन वीरों की दूरदर्शा के बारे में आपको बताएंगे जिन वीरों ने कश्मीर पर हो रहे नापक हमलों पर अपनी सहास हिम्मत और होसले की बुलंद होसले की वज़े से उन्हें नाकाम किया है चलिए हमारे साथ आप देखेंगे कि किस तरह से उन वीरों पर दूरदर्शा की जा रहे हैं किस तरह से उन वीरों पर पक्थर बरसाए जा रहे हैं आप देख सकते हैं हमारे साथ यह वो किश्मीर के वीर है जो हमारे देश और देशवाशियों की रक्षा करने के लिए अपने घर से किलो मीटर से 70 किलो मीटर दूर बैठी है पर अन वीरों को किस तरह से किश्मीरी अल्गाववादी और पाकिस्तानी पिठों के द्वारा किस तरह से उनके पथर बरसा कर उनका अप्मान किया जा रहा है क्या ये सही है मेरे देश के जवानों की हाला तो अपनी राए हमारे साथ शेयर जहिए आज हिंदुस्तान में हर जगा चर्चा के विशा बना हुआ है जम्मु कुश्मीर जहां पर परोजाना सैनिकों के उपर हमने की जाते हैं जूतों उसे पठाई पर्थर से पठाई डांगों से पठाई हरता के पठाई की जाती है लेकिन मैं यह नहीं समझ पाया कि हमारे अगर हमारे निताओं में इतना नहीं है तो कुछ दिनों के लिए हमें वोपत दिया जाए और हम लोगर करके दिखाए हम चाहते हैं कि देश की जो सेना है सैनिक बला है उन्हें कुछ दिनों के छूड़ दी जाए वो बताएंगे कि हिंदो असीन में रहना है तो हिंदो सान का खाते हैं और हिंदो सान की जाय करने ही पड़ेगी फिंदो सान में रहना mana ही बड़ेगा अगर एसा ही चलता रहा पकिसान के पुलंतCs करने वारे क्टूल अगर हमारे कि उनके कान पकड़कर भी हमें हिंदोसां से माहर भेह नहीं होगा नमस्कार मैं पपिंदर सिंगबार पंजाब सारा समाचार बढ़ेंडा से जम्गो एटकस्मेर में पाकिस्तानी आतर्थबादियों अलगावगादियों द्वारा हमारे फोजी जवानों के साथ तो जो दुरुवार किया जा रहा है जो पत्थर बढ़साए जा रहे है उसके बारे में हम आपकी राय चाहते हैं कि क्या यह सही है या गलत है जवार किस्तानी जो खूमे नहाती नहीं आज धरती बनी है दुलहन सातियों अब तुमारे हवाले वतन सातियों कर चले अंपदा जानों